एक बार एक गल्फ्रेंड अपने बॉइफ्रेंड से पूछती है अच्छा किसी दूसरी लड़की के साथ मेरी शादी हो जाए तो तुम क्या करोगे बॉइफ्रेंड ने कहा भूल जाओंगा ये सुनकर लड़की गुस्से से दूसरी तरब घून गई फिर लड़की ने कहा सबसे बड़ी बात कि तुम मुझे भूल जाओगी जितना जल्दी मैं तुम्हें भूल सकूँगा उससे जल्दी तुम मुझे बुला दोगी फिर लड़की ने पूछा लेकिन कैसे लड़की ने भूलना शुरू किया शुचो शादी का पहला दिन है तुम एक तरह के घर में हो शरीद में जेवर चेहरे पे मेकब चारो तरफ कैमरा के फ्लैश और लोगों की बीड में जहाद तुम मुझे चाकर भी याद ने कर सकती और मैं तुम्हारी शादी की घबर सुनकर दोस्तों के साथ कुछ उट पटांग पीकर किसी कोने में पढ़ा रहोगा और फिर जब मुझे होश आएगा तब तुम्हें हाटलेस दोके बास बोल कर गाली तूंगा फिर कभी जब तुम्हारी याद आएगी तब दोस्तों के गंदे पर सिर रखकर रो लिया करूँगा शादी के बाद तुम्हारा बीजी टाइम शुरू हो जाएगा फिर तुम अपने पती और अजारो तरग रसमों को निभाने में बीजी रहोगी फिर कभी ना कभी तुम्हें मेरी याद आएगी जब तुम अपने पती का हाथ पकड़ोगी और जब तुम उसके साथ बाइक पे बैटोगी और मैं आवारा की तरह इदर उदर घूमता रहूँगा जैसे जिन्दीगी का कोई मकसद ही नहीं और अपने दोस्तों को समझाऊँगा कि कभी प्यार मत करना कुछ नहीं होता प्यार महबत खदम हो जाती जिन्दीगी प्यार के चक्कर में और कुछ मैंनों बाद अचानक तुम्हें मेरी याद आएगी और तुम यही सोचोगी कि शायद अच्छा हुआ कि तुम्हारी साधी मुझसे नहीं हुई जहां एक और तुम्हारी लाइफ सेटल हो गई वहीं दूसरी और मैं सभी लोगों से डाट सुन सुनकर लगबग सुधर गया हूँ और सोच लिया हैं अब कोई काम करना है एक सुन्दर सी लड़की से शाधी करके तुम्हें भी दिखा देना है और सबको यही कहूंगा कि भूला दिया है मैंने तुम्हें लेकिन तब ही भी मैं तुम्हारी पुराने में जजिसको आदी रात को निकाल कर पड़ूँगा और सोचूंगा शायद मेरे प्यार करने में ही कमी थी जिसके कारण मैं तुम्हें पाना सका यहां तब कुलले के बाल लड़के ने देखा कि लड़की के आखों में आसू जलक रहते लड़की भर ही आखों से लड़की के तरफ देखती है लड़की के लबजों पे कोई शब्द नहीं होते लड़का भी बिलकुल चुप दो मिनिट के लिए दोनों चुप रहे थोड़ी देर बाद गल्फ्रेंड ने कहा तो क्या सब कुछ यही खतम हो जाएगा गल्फ्रेंड ने कहा नहीं किसी राज जब तुम रूट जाओगी अपने पती से किसी बात पर और तुम्हारा पती याराम से सो रहा होगा लेकिन उस राद तुम्हारी आखों में नीन न होगी और इधर मैं अपनी पतनी से किसी बात पर बहस करके मैं भी तुम्हारी तर जागा रहूँगा पूरी दुनिया सो रही होगी सिर्फ हम दोनों के अलावा फिर हम अपने अतीत को याद करके खूब रोएंगे लेकिन ये बात भगवान के अलावा किसी को पता नहीं चलेगा बस इतना सुनने के बाद लड़की लड़के उगले लगा कर रोने लगती है अच्छा लोएंगे